गौालियर के देहात शेतर में जैनमंदिर से अश्ट धातू से बनी मूर्ती सहित अन्य सामान चोरी कने वाले दो आरूपियों को पुलिस ने माल के साथ गिरफतार कर लिया है बताये गया है कि पकड़े गए आरूपी शातर चोर हैं और जैनमंदिर में चोरी की वार्दात को अंजाम देने के लिए उन्होंने जेल में यूजन बनाई थी फिलाल इस मामले का एक आरूपी फरार बताये जा रहा है गोर्तलब है कि 30 नवंबर की दर्मियानी राद ग्वालियर के देहात थानक्षेत्र के ग्राम पनिहार इस्थित आदिश्वर धाम जैनमंदिर से अग्यात आरूपियों ने भगवान आदिरात की अश्ट धातू से निर्बेत एक मूर्ती 6 छत्र और 3 दान पेटियां समास से जुड़े लोगों ने चोरी की इस घटना पर नाराजगी जताते हुए स्पी को ग्यापन सौपा था और आरूपियों को गिरफतार करने की मांग की थी वह घटना के बाद क्राइम ब्रांच और पनिहार थाना पुलिस आरूपियों के पहचान के प्रयास कर रही थी तफदीश के दोरान पुलिस ने आरूपियों की शिनाक्त कर ली थी इसी बीच पुलिस को सूचना मिली कि आरूपियों को ग्वालियर के जरारूग अस्पताल में देखा गया है और इसके बाद पुलिस ने दविश्दे कर दो आरूपियों को दपोच लिया पकड़े गए आरूपियों ने अपने नाम जंदेल सिंग और कलेक्टर सिंग बताये हैं प्रारंभिक जानकारी उनसार पुलिस को पता चला कि पकड़े गए आरूपी शातिर चोर हैं और जैन मंदिर में चोरी की योजना जेल बेरेकर बनाई थी पुलिस को उम्मीद है कि आरूपियों से और भी वारदातों का खुलासा हो सकता है इधर जैन मंदिर से चोरी करने वाले आरूपियों की जानकारी मिलते ही समाज के लोगों ने एसपी से मिलकर उनका आभार जटाया इसमें हमारे दोनों एडिशनल एसपी दोनों डीएसपी और क्राइम की टीम और थाना पनिहार इन्होंने बड़ी मेहनत की और लगातार ग्राउंड पुलिसिंग करके इसमें दो आरूपियों को ग्रिफतार किया है जिसमें से एक को भरतपुर से पकड़ा गया है और इनसे जो चोरी किया गया ओरीजनल छट्र थे वो बरामद हुआ है और साती भगवान आदिनात जी की जो प्रतिमा थी वो सकुषल बरामद हुई है जो पकड़े गए दो चोर है ये उसमें से एक मुरेना थाना सराय छोल चितर का रहने वाला है उसके उपर करीब 15 मामले लूट और चोरी के दर्ज हैं इसमें मूल कहानी ये है कि जब ये चोरी हुई तो इसके बाद थाना पनिहार के पुराने चोरों से पूष्टाच आरम की गई और उसी में ये कलू मिला कि गौालियर सेंट्रल जेल में ये ज पर इस तरह की मूर्तियां और इस इन्पुट पे या सूचना पे इन्होंने प्लान किया और जिस दिन ये चोरी हुई उसके एक दिन पहले ये लूग आकर पूरा रैकी करके गए कि हमें कहां से क्या उठाना है और उसके बाद इन्होंने ये चोरी की परन्तु इसमें ये बाद भी थी जो छत्र थे चुकि इन में चमक जादा थी तो इनके मन में ये था कि इसमें काफी मात्रा में स्वर्ण धात हुए या सोना है और किन्तु ऐसा नहीं था पर इसमें बड़ी ग्राउंड पुलिसिंग और बड़ी मेहनत के साथ भरतपुर से एक आरोपी को एक कुछिनौल शित से पकड़ा है एक अन्य आरोपी इसमें है जो की मुरैना में ही एक गोली लगने के कारण ट्रॉमा सेंटर में भरती है वो भी इनके साथ था उसकी भी ग्रिफतारी की जाए थी उसको 10,000 रुपे का कैशे वाइड भी मेरे द्वारा दिया जारा है